नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आज हमारी संस्था एक नए विषय को लेकर आप सभी के समक्ष उपस्थित हुई है। बहुत ही प्रासंगिक विषय है और बहुत ही प्राचीन विषय है। मतलब प्रायोगिक पक्ष में इसको हम देखें तो यह बहुत ही ज़्यादा प्राचीन है और यह विधा आज लुप्त हो रही है। संहिता शास्त्र की जब हम बात करते हैं तो उसमें अनेक ऐसे रहस्य युक्त तथ्य पाए जाते हैं जो आज भी अपनी सत्ता को विद्यमान किए हुए हैं, किंतु उनका प्रायोगिक परीक्षण नहीं हो पाता है। तो उन्हीं सब विषयों में से लेकर के आज हम एक नए विषय को लेकर उपस्थित हुए हैं और उसके माध्यम से हम जानेंगे कि हमारा प्राचीन विज्ञान कहाँ तक उन्नत था और उसकी समृद्धशाली वैभवता कितनी प्राचीन थी। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि बृहत संहिता एक अमूल्य धरोहर है हमारे प्राचीन ज्ञान और विज्ञान को लेकर के। उसी में से एक विषय ऐसा है जो वृष्टि पर आधारित है। वस्तुतः हमारा जो देश है वह कृषि प्रधान देश है और कृषि प्रधान देश होने के कारण यहाँ पर वृष्टि की जो सूचना होती है या वृष्टि का जो महत्व होता है वह अन्य देशों की अपेक्षा अत्यधिक है, क्योंकि जितनी भी कृषियाँ होती हैं, जितने भी हमारे अन्न इत्यादि उत्पन्न होते हैं, उनका मूलाधार वृष्टि ही है। और उस वृष्टि का संसाधन, उस वृष्टि का ज्ञान कैसे किया जाए, उसकी विधा हमारे आचार्यों ने अपने ग्रंथों में पहले ही बता दी है। वृष्टि के चार मास मुख्य रूप से होते हैं, श्रावण, भाद्रपद, आश्विन और कार्तिक। यह चार मास मुख्य रूप से वर्षा के मास कहे जाते हैं। तो उन चार मासों में वर्षा कितनी होगी, किस प्रकार से होगी, उसका परिमाण क्या होगा, इन सब की विधि प्राचीन शास्त्रों में, विशेष करके बृहत संहिता नामक ग्रंथ में, जो आज से लगभग 1500 वर्ष पूर्व लिखी गई थी आचार्य वराह मिहिर के द्वारा, उसमें वर्णित किया गया है। तो उसमें तीन चार अध्याय ऐसे मुख्य हैं जो केवल और केवल वायु के ऊपर ही अथवा वृष्टि के ऊपर ही लिखे गए हैं। मतलब वायु के द्वारा वृष्टि का परिज्ञान कैसे किया जा सकता है, आकाश मंडलों को देख करके वृष्टि का परिज्ञान कैसे किया जा सकता है, चंद्र इत्यादि जो पिंड है उनको देख करके उनके वर्ण, आकृति इत्यादि के आधार पर वृष्टि का परिज्ञान कैसे किया जा सकता है, और भी ग्रहों एवं नक्षत्रों के आधार पर अनेक ऐसे संसाधन ज्योतिष शास्त्र में व्याप्त हैं जिनके आधार पर स्पष्ट रूप से वृष्टि का परिज्ञान किसी भी स्थान विशेष के लिए पूरे चारों महीनों के लिए किया जा सकता है। आज भी पंचांगों में वो पद्धतियां वर्णित हैं।
तो उसी में से कुछ पद्धति को लेकर प्रायोगिक रूप से हम आज उसके बारे में वर्णन करेंगे और जानेंगे कि जो हमारी प्राचीन पद्धति थी कितनी समृद्ध थी। वस्तुतः यह पद्धति लुप्त प्राय हो रही है, लेकिन फिर भी हमारी जो संस्था है वह संस्था उस प्राचीन पद्धति को पुनर्जीवित करने का प्रयास कर रही है। तो इस विषय में जब हम देखें तो आचार्य वराहमिहिर ने रोहिणी योग, स्वाति योग और आषाढ़ी योग नामक एक अध्याय लिखा हुआ है। उन अध्यायों में वृष्टि की सूचना कैसे प्राप्त की जाए पहले ही उसके बारे में विशद रूप से वर्णन मिलता है। भारतीय ज्योतिष शास्त्र में जो आषाढ़ मास होता है वह बहुत ही पवित्र माना जाता है और अन्य शास्त्रीय ग्रंथों में भी, मतलब प्रामाणिक ग्रंथों में भी इस मास की महत्ता को वर्णित किया गया है। आषाढ़स्य प्रथम दिवसे मेघमाश्लिष्ट शानुम इत्यादि जो भी उक्तियां बताई गई हैं वह इस मास की महानता को चरितार्थ करती हैं। तो यह मास आषाढ़ मास जो है विशेष रूप से इसमें तीन ऐसे योग महत्वपूर्ण बनते हैं जिनके माध्यम से श्रावण, भाद्रपद, आश्विन और कार्तिक मास में होने वाले वृष्टि का पूर्वानुमान किया जाता है। तो उन सभी योगों में से पहला योग आता है रोहिणी योग। मतलब आषाढ़ मास में जब भी रोहिणी नक्षत्र पड़े और उस दिन रात्रि काल में, मतलब सायं काल में चंद्रमा के दर्शन के द्वारा, उसके वर्ण के द्वारा, उसकी आकृति के द्वारा, उसके बिंब प्रमाण के द्वारा, उसके मार्ग के द्वारा और नक्षत्र में प्रवेश काल या फिर शर के माध्यम से और उस दिन के वायु के माध्यम से आने वाले दिनों में वृष्टि किस प्रकार की होगी वह स्थान विशेष के अनुसार ज्ञात किया जा सकता है। तो यह हुई रोहिणी योग की बात। दूसरा जो महत्वपूर्ण योग होता है वह होता है स्वाति योग। स्वाति योग इसी मास में, मतलब आषाढ़ मास में जब भी स्वाति नक्षत्र पड़े उस दिन सायं काल में जो हमने विधियां बताई हैं, मतलब चंद्रमा के वर्ण, उनकी आकृति, उनका प्रमाण, उनका बिंब, उनका मार्ग और आकाशीय जो गतिविधियां हैं और विशेष रूप से वायु के द्वारा उसमें किस प्रकार की वृष्टि आने वाले मासों में होगी उसका विशेष रूप से परिज्ञान किया जाता है। स्वाति योग में एक बहुत ही विशेष बात यह होती है कि प्रत्येक कालखंड में, मतलब स्वाति योग जिस दिन है उस दिन के प्रहर के अनुसार कौन से प्रहर में वृष्टि हो रही है, उस वृष्टि के आधार पर आने वाले मासों में वृष्टि कितनी होगी, मतलब मास के प्रथम पक्ष में, मास के द्वितीय पक्ष में या तृतीय, चतुर्थ इत्यादि जो भी अग्रिम मास के जो भी पक्ष आते जाएंगे उन मासों में वृष्टि कितनी होगी उसका सटीक और सूक्ष्मतम ज्ञान स्वाति योग से किया जाता है। स्वाति योग में प्रत्येक प्रहरों के बारे में आचार्य वराहमिहिर ने अपने ग्रंथ बृहत संहिता में उसकी विशेष चर्चा की हुई है, उसकी कभी हम चर्चा करेंगे। लेकिन आप सामान्य रूप से यही जान लीजिए कि स्वाति योग में वृष्टि के आधार पर मुख्य रूप से आने वाले समय के वृष्टि के परिमाणों का आकलन किया जाता है। तीसरा जो योग महत्वपूर्ण होता है वह है आषाढ़ी योग, जो आषाढ़ पूर्णिमासी के दिन उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में पड़ता है। तो आज वही आषाढ़ी पूर्णिमा है जिसे हम गुरु पूर्णिमा भी कहते हैं। तो आज उत्तराषाढ़ा नक्षत्र है और सायंकाल का समय है। यह जो परीक्षण किया जाता है रोहिणी योग में, आषाढ़ी योग में और स्वाति योग में, इन सभी के परीक्षण का काल सूर्यास्त का ही समय होता है, क्योंकि वराहमिहिर ने कहा है कि अस्तंग गच्छति तीक्ष्णांशौ, मतलब सूर्य के अस्तंगत होने पर ही इन सभी का साधन करना चाहिए। तो इन सभी में विशेष रूप से वायु के माध्यम से आने वाले समय में वृष्टि कैसे होगी, वह इस आषाढ़ी पूर्णिमा के माध्यम से ज्ञात किया जा सकता है। आप देख सकते हैं हमारे द्वारा, हमारी संस्था द्वारा एक ध्वज की प्रतिकृति यहाँ पर ग्रहण की गई है और उसमें अनेक दिशाओं का साधन किया गया है, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण इत्यादि दिशाओं का साधन किया गया है और ध्वज इत्यादि का पूजन भी विशेष रूप से किया गया है, जो आचार्य वराहमिहिर के परंपरा में वर्णित होता है। तो केवल और केवल इस ध्वज से ही आने वाले मासों में वृष्टि का किस प्रकार से परिज्ञान किया जाएगा वह हमें विदित होता है। बहुत ही सरल पद्धति है, हाँ, लेकिन इसके लिए पारंपरिक ज्ञान होना बहुत आवश्यक है। ऐसा वीडियो आपको यूट्यूब के इतिहास में कहीं पर भी नहीं मिलेगा। कुछ संस्थाएं इस प्रकार के आयोजनों को करती हैं, लेकिन वह उतना स्पष्ट शुद्ध या स्पष्ट रूप से नहीं हो पाता है, क्योंकि इसके लिए आचार्य वराहमिहिर ने जो विधि बताई है उसके लिए स्थान का चयन अनुकूलता के साथ करना चाहिए। मतलब ऐसे स्थान पर जाना चाहिए जहाँ पर वायु का दबाव, कहीं से वायु संघर्षण नहीं हो रही हो और निर्बाध रूप से वायु का गमनागमन हो रहा हो और स्वच्छ स्थान हो, शहर का उत्तरी भाग हो या ईशान का भाग हो या पूर्व का भाग हो, मतलब उसके बारे में आचार्य वराहमिहिर ने विशेष रूप से चर्चा की है। तो उन सभी नियमों का पालन करना चाहिए। और जहाँ तक हम ध्वज की बात करें तो आचार्य वराहमिहिर ने यहाँ तक कहा है कि ध्वज का जो प्रमाण है वह चार हाथ का होना चाहिए और वह लगभग बारह हाथ के दंड में उसको स्थापित करना चाहिए, उसकी विधिवत पूजा करनी चाहिए। पूजन करने के पश्चात ही उस ध्वज के द्वारा वायु का गमनागमन किधर हो रहा है उसके माध्यम से आने वाले मासों में वर्षा का परिज्ञान किया जाता है। तो आप ध्वज देख रहे हैं, एक चार हाथ का ध्वज तो नहीं है, किंतु यथासंभव इसको प्रयास किया गया है और ध्वज का विधिवत संक्षिप्त रूप से एक प्रकार से पूजन किया गया है। जो भी नवग्रह इत्यादि है उन सभी का ध्यान इत्यादि किया गया है। उसके पश्चात इन दिशाओं का साधन किया गया है। तो यह स्थान मतलब यह परीक्षण जो है आप कहीं पर भी कर सकते हैं जहाँ पर वेधशाला हो। जयपुर की वेधशाला में ऐसा कार्य आज भी किया जाता है। प्राचीन काल में काशी, मथुरा, उज्जैन, जयपुर, दिल्ली इत्यादि में जो भी जंतर मंतर निर्मित है, उन सभी स्थानों पर यह आकाशीय या खगोलीय कार्यक्रम कहें वह आयोजित होता रहा है। तो आप जैसा देख सकते हैं कि यह एक जंगल है और यहाँ पर वायु का दबाव या फिर वायु का वायु की जो सत्ता है वह निर्बाध रूप से बह रही है और यहाँ पर किसी प्रकार का कोई दबाव नहीं है। आकाश में आप देख सकते हैं, आकाश में बादल छाए हुए हैं, चंद्र का दर्शन नहीं हो पा रहा है। सुबह से ही यहाँ वृष्टि हुई है, सायंकाल का समय है, इस कारण से थोड़ी सी वृष्टि अभी कुछ समय के लिए स्थिर हुई है, कदाचित पुनः वह आने लगेगी। तो आइए अधिक चर्चा न करते हुए हम जानते हैं कि कैसे केवल इस ध्वज के माध्यम से वायु के द्वारा वृष्टि का परिज्ञान कैसे किया जाता है, उसकी आज हम चर्चा करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें सभी आठों दिशाएं अंकित की हुई हैं। जैसे यह उत्तर की दिशा है, वह पूर्व की दिशा, दक्षिण की दिशा, पश्चिम की दिशा, मत्स्य चाप विधि के द्वारा इनमें विदिशाओं का भी साधन किया गया है। और यह दंड है, बारह हाथ का तो नहीं है लेकिन प्रतीकात्मक दंड है। और यह ध्वज है जो चार हाथ का तो नहीं है, केवल प्रतीकात्मक है, केवल एक प्रायोगिक परीक्षण के विधि के लिए इसको दर्शाया गया है। और आपको यह विधि समझ में आए केवल उसके लिए ही संस्था के द्वारा ऐसी धारणा की गई है। आप वहाँ देख सकते हैं कि बृहद संहिता ग्रंथ है जो हमारा बहुत ही ज्योतिष शास्त्र का पवित्र ग्रंथ माना जाता है। उस ग्रंथ के आधार पर ही जो दैवज्ञ होते हैं, जो ज्योतिषी होते हैं, वह वर्षा की भविष्यवाणी करने में लगभग सफल हो पाते हैं। तो कैसे हम जानेंगे कि वृष्टि कितनी मात्रा में होगी या फिर किस प्रकार से होगी, उसके लिए जो आज की पूर्णिमा है, मतलब जो आषाढ़ी पूर्णिमा है, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में जब चंद्रमा है और सूर्यास्त का जो समय होता है, उस समय की जो पूर्णिमा है उसे आषाढ़ी पूर्णिमा कहते हैं। और आषाढ़ी पूर्णिमा के समय वायु का वेग जिस दिशा की ओर जा रहा हो तो उसके आधार पर फलों का विभाजन किया गया है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि उत्तर दिशा में जो इसका फल है अत्यंत शुभ माना गया है। यदि ध्वज मतलब वायु का गमनागमन उत्तर दिशा की ओर हो तो अत्यंत शुभ माना जाता है। ईशान कोण की हो तो अधिक वृष्टि मानी जाती है और पूर्व दिशा की ओर हो तो अन्न की उत्पत्ति होती है। फलों का वर्णन शास्त्रीय ग्रंथों में किया गया है, यहाँ पर केवल संकेत मात्र में ही दिखाया गया है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं जो ध्वज है, ध्वज का जो अग्रभाग है वह पूर्व दिशा में और ईशान कोण में, आप देखिए हवा का जैसे जैसे दाव बढ़ता जा रहा है या हवा स्पर्शवान होती जा रही है, आप देखिए ये ध्वज जो है एक प्रकार से लहरा रहा है और इसकी जो शिखा है, अग्रशिखा लगभग पूर्व दिशा की ओर ही जाती हुई दिखाई दे रही, आप उसे देख सकते हैं। इसमें किसी भी प्रकार का बनावट या कोई दाब इस पर नहीं किया गया है, यह अपने आप में स्वतंत्र है। वायु स्पर्श रूप से आ रही है, मतलब वह प्रतिभासिक हो रही है और वायु में नमी है, चूँकि वृष्टि हुई है इसलिए वायु में नमी है और अभी वायु का अवरोध जो है थोड़ा सा कम है, सुबह अत्यधिक था। तो आप अभी आप देख सकते हैं कि यह जो ध्वज है वह अभी स्थिर पड़ा हुआ है, लेकिन जैसे ही वायु का गमन होगा तो यह ध्वज फिर से फहराने लगेगा। तो इसी प्रकार से आठों दिशाओं में, अग्निकोण में, दक्षिण में, फिर आपके नैऋत्य कोण में, पश्चिम में, मतलब आठों दिशाओं में ध्वज का जो अग्रभाग है वह जिस दिशा में जाएगा तो वैसा ही फल कहना चाहिए। तो वस्तुतः यह भोपाल का लाल घाटी का स्थान है, तो ध्वज की जो अग्रशिखा है वह लगभग पूर्व दिशा की ओर जा रही है। तो पूर्व दिशा का फल होता है कि अन्न की उत्पत्ति, मतलब इस बार जो चार महीने हमारे हैं, श्रावण, भाद्रपद, आश्विन और कार्तिक, इन चार महीनों में भोपाल क्षेत्र में बहुत ही अत्यधिक अन्न की उत्पत्ति होगी और वृष्टि की मात्रा जो है अत्यधिक होने के कारण अन्न की उत्पत्ति विशेष रूप से होगी। वस्तुतः इसके अतिरिक्त भी और से ग्रही योग होते हैं और भी चीज़ें होती हैं, उनका भी विशेष रूप से परिज्ञान करना चाहिए। यहाँ तक कि आचार्य वराह मिहिर ने कहा है कि रोहिणी योग, स्वाति योग और आषाढ़ी योग, इन तीनों योगों का अलग-अलग फल विभाजन करना चाहिए और अंत में आकर के देखना चाहिए कि किसकी, आ, किसका बहुमत सिद्ध हो रहा है, मतलब किन दो पद्धतियों से समानांतर फल की प्राप्ति हो रही है। यदि तीनों में अलग-अलग फल की प्राप्ति हो रही है तो रोहिणी योग में जो फल आ रहा है, मतलब रोहिणी योग में जो चंद्र के आधार पर, वायु के आधार पर और उसके बिंब के आधार पर, उसके मार्ग के आधार पर जो फल कथन किया जा रहा है, उसको ही आप मुख्य रूप से प्रमाण मान करके फल विचार करें। चूँकि आषाढ़ी पूर्णिमा है, वायु धारणी पूर्णिमा भी से कहते हैं, तो हमने परीक्षण किया हुआ है। वस्तुतः यह परीक्षण स्वाति युग में भी होता है और रोहिणी युग में भी होता है, जो आषाढ़ मास में ही रोहिणी नक्षत्र पड़े और स्वाति नक्षत्र पड़े। तो ये जो तीन नक्षत्र होते हैं अत्यंत पवित्र माने जाते हैं वृष्टि के संसूचना में। तो आप देख सकते हैं पूर्व दिशा की ओर ही ध्वज का अग्रभाग उन्नत हो रहा है, मतलब हवा जो है उधर की ओर ही जा रही है। तो इसलिए यह जो चार महीने हैं उसमें भोपाल क्षेत्र में निश्चित रूप से अन्न की उत्पत्ति अत्यधिक होगी और वृष्टि की जो मात्रा है वह भी अधिक होगी। अभी भी आप आकाश में देख सकते हैं कि बादल छाए हुए हैं, लगभग वृष्टि का ही मौसम बना हुआ है। इसके अतिरिक्त भी एक और विशेष रूप से बात ध्यातव्य होती है कि इसके चौथे दिन बाद, मतलब चतुर्थी तिथि को यदि आकाश में चंद्र का दर्शन हो और वृष्टि हो तो निश्चित रूप से चार महीने विशेष रूप से वृष्टि के कारक होते हैं। किंतु यदि चतुर्थी तिथि को आकाश में चंद्र का दर्शन न हो, मेघ से आच्छिन्न हो और वृष्टि न हो, तो आने वाले मास में अशुभ की सूचना होती है। वायु किस दिशा में जा रही है उसके आधार पर फलों का विभाजन किया गया है। तो पूर्व दिशा में यदि वायु का गमन हो तो अन्न की उत्पत्ति होती है, जैसा हमने बताया। यदि वायु अग्निकोण में हो, मतलब साउथ ईस्ट में हो, तो आने वाले चार मासों में अग्नि का भय दिखाई देता है। उसी प्रकार से यदि दक्षिण दिशा में वायु का गमन हो, मतलब ये पताका जो है दक्षिण दिशा की ओर यदि ऐसे आए तो निश्चित रूप से अल्पवृष्टि का योग कहना चाहिए। उसी प्रकार से नैऋत्य कोण में यदि पताका का गमन हो, मतलब वायु का गमन हो, तो मध्यम वृष्टि का योग बनता है। पश्चिम दिशा की हम बात करें तो अत्यधिक वृष्टि का योग बनता है। यदि पश्चिम दिशा में ध्वज का अग्रभाग हो तो अत्यधिक वृष्टि का योग बनता है। यदि वायव्य कोण में हो तो अत्यधिक अल्पवृष्टि और अल्प वायु, मतलब वृष्टि का भी योग दिखाई देता है। और उत्तर दिशा में हो तो अत्यधिक शुभ माना जाता है। उत्तर दिशा की ओर में यदि ध्वज का गमन हो तो अत्यंत शुभ माना जाता है। और ईशान कोण में हो तो अत्यधिक वृष्टि, मतलब उत्तर दिशा, ईशान कोण, पूर्व दिशा, ये तीन दिशाएं तो अत्यंत ही शुभ मानी जाती हैं वर्षा के संसूचना के निर्धारण के हेतु। तो इस प्रकार से आठों दिशाओं का विभाजन करके आचार्य वराहमिहिर ने अपने ग्रंथ बृहत संहिता में इस बात को विशेष रूप से बताया हुआ है। आषाढ़ी पूर्णिमा के दिन एक और विशेष पद्धति का अनुसरण करना चाहिए कि आने वाले मासों में अन्न की उत्पत्ति कितनी होगी। जैसे कि अभी आपने देखा कि जो फल बताया गया है कि पूर्व दिशा में यदि वायु का गमन हो तो अन्न की उत्पत्ति होती है, तो उसमें भी आ, कौन से अन्न की उत्पत्ति विशेष रूप से होगी या कितनी मात्रा में होगी, उसके लिए भी आचार्य वराहमिहिर ने आषाढ़ी योगाध्याय में बहुत ही एक अच्छा सूत्र बताया हुआ है, जिसके आधार पर यह बताया जा सकता है कि कौन से अन्न की उत्पत्ति कितनी होगी। तो उस विषय में आचार्य वराहमिहिर कहते हैं कि आषाढ़ी पूर्णिमा के दिन तुला का विधिवत पूजन करने के पश्चात उसमें समान मात्रा में विविध प्रकार के अन्नों को रख करके उसे तोलना चाहिए और तोलने के पश्चात उसका जो भी परिमाण हो, जो भी उसकी मात्रा हो, उसको अंकित कर लेना चाहिए। फिर आज ही के दिन, आषाढ़ी पूर्णिमा के दिन किसी अच्छे भूमि में उसको एक प्रकार से बीजांकुरण कर देना चाहिए और अगले दिन मतलब 24 घंटे व्यतीत होने के बाद पुनः उन अन्नों को जो बीज हैं उनको निकाल लेना चाहिए और उनको फिर से तोलना चाहिए। तो जो पहला का जो परिमाण या पहले की जो मात्रा प्राप्त हुई है और जो दूसरी जो मात्रा निकल करके सामने आ रही है, उन दोनों को जब हम तौलेंगे तो अगले दिन वाली जो मात्रा है वह यदि अधिक है तो निश्चित रूप से आने वाले मासों में उस अन्न की अधिकता या उपज और अधिक होगी। और यदि वह अन्न कम है, मतलब बीजांकुरित जो अन्न है वह मात्रा उसकी कम है जो पहले निर्धारित की गई है, तो निश्चित रूप से आने वाले मासों में उस अन्न की उपज या उतनी नहीं होगी जितनी होनी चाहिए। तो यह एक विशेष विधि है, जैसा कि फल में कहा गया था कि अन्न की उत्पत्ति होगी, तो उसमें भी कौन से अन्न की उत्पत्ति कितनी मात्रा में होगी, तो उसके लिए आचार्य वराहमिहिर ने सूत्र बता दिया कि आप तुला से अभिमंत्रण करके उसको आप एक प्रकार से तौलित कर लें। तो उस प्रकार से विशेष विधि के द्वारा आपको यह ज्ञात हो जाएगा कि कितनी मात्रा में अन्न की उत्पत्ति होगी। यह सारी विधियां एक प्रकार से प्राचीन काल में अनुभूत थीं और आज भी अनुभूत हैं, यदि उसको विधिवत किया जाए, अनुपालन किया जाए तो। यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। रोहिणी योग, स्वाति योग, आषाढ़ी योग, वात चक्र अध्याय जो आचार्य वराहमिहिर ने कहा है बहुत ही महत्वपूर्ण है। उसका प्रायोगिक परीक्षण कहीं पर भी किसी भी संस्था द्वारा उस मात्रा में नहीं किया जा रहा है जैसा प्राचीन काल में होता रहा है। प्राचीन काल में यह एक बृहद आयोजन के रूप में राजा महाराजा के द्वारा और वहाँ के नियुक्त ज्योतिषियों के द्वारा किया जाता था, किंतु आज के समय में वह परंपरा थोड़ी सी लुप्त हो रही है, क्योंकि संहिता का भाग ही लोगों को आकृष्ट नहीं कर पा रहा है, लोग उसमें रुचि नहीं ले रहे हैं। वस्तुतः है वह बहुत ही जटिल कह लें या फिर बहुत ही थोड़ा सा कठिन है, लेकिन उस पर अभी भी अनुसंधान की आवश्यकता है। तो हमने बताया कि जो स्वाति योग है, स्वाति योग में वस्तुतः हमने परीक्षण नहीं किया और रोहिणी योग में भी हमने परीक्षण नहीं किया। आज आषाढ़ी के दिन हम लोग परीक्षण कर रहे हैं। तो स्वाति योग के दिन यदि प्रत्येक पहरों में वायु के आधार पर कौन-कौन से मास में कितनी वृष्टि होगी और कितने दिन पर कौन सी वृष्टि होगी, मतलब किस दिन में कितनी वृष्टि की मात्रा होगी, उसका भी परिज्ञान आचार्य वराहमिहिर ने बताया हुआ है और भट्टोत्पल टीका में भी बताया हुआ है। यह कोई कपोल कल्पना नहीं है, वस्तुतः एक सैद्धांतिक और वैज्ञानिक तथ्य है जिसके आधार पर प्राचीन लोग, मतलब प्राचीन भारतीय ज्योतिष शास्त्र के लोग वृष्टि का आकलन पहले ही कर लेते थे। तो इन्हीं सब बातों के साथ आज हम अपने वाणी को विराम देते हैं। फिर किसी नए विषय को लेकर आप सभी के समक्ष उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।